नमस्कार सारे राजाओं को। राजा बनना है, चलें इसी मुहिम के साथ स्टार्ट करते हैं। आज इस चक्र में इनके तीनों विपरीत कलर दिए हैं। जब इनके विपरीत कलर ये लोग बना रहे थे तो इसका इन्होंने वो फॉर्मूला भी निकाला कि अगर ये दरवाजा खुलता है तो हम इसे संतुलित कैसे करें। तो पहले इसको समझ लीजिए कि ये किस फॉर्मूला से यहां पर N3 का Door Balancer, N2 का Door Balancer या N1 का Door Balancer बना। ये जो पहला फॉर्मूला है, ये जो पहला बैलेंस की विधि है, ये विधि है डोर को कैसे बैलेंस किया जाए। अब एक बात को अच्छे से समझिए कि कभी भी किसी भी ऊर्जा क्षेत्र के ऊपर अगर दरवाजा खुलता है तो उसके डिस्ट्रक्टिव कलर में वो कन्वर्ट हो जाता है। केवल जो पॉजिटिव देवता है जैसे N3, N4, W3, W4, S3, S4 और ईस्ट का 3 नंबर और 4 नंबर, इनके अंदर दरवाजा खुलने से बरकत होती है। इतना तो आप लोगों को पहले भी पता है। और ये स्वास्तिक के वजह से, स्वास्तिक का जो चिन्ह है उस वजह से ये दो दरवाजों को सिलेक्शन किया गया है। ऐसा एक बात के लिए मानना भी है और होता भी ऐसा ही। तो इन 8 दरवाजों का अगर हम Door Balancer नहीं भी समझने की कोशिश करेंगे तो भी ये हमारे लिए बहुत अच्छा दरवाजा है। तो इसका Door Balancer वैसे तो उपयोग में नहीं लाना, पर इसे समझ इसलिए लीजिएगा कि गलती से किसी ने वो टाइल लगा दी है जिसमें वो दरवाजे खुलने का जो पॉजिटिव इंपैक्ट आना चाहिए वो भी नलिफाई हो रहा है। अब बात समझने की कोशिश करते हैं। रोगा N1 का देवता, N1 के Door Balancer में व्हाइट कलर का उपयोग क्यों हुआ है, तो समझिएगा थोड़ा सा। कोई भी देवता जिस पे दरवाजा खुल रहा है उसे ये मानते हैं कि डिस्ट्रक्टिव कलर में कन्वर्ट हो रहा है। तो पानी का डिस्ट्रक्टिव कलर है earth element, yellow colour destructive colour है। अब येलो कलर को एक बार के लिए आधार बना के अब हम इसकी दो तरीके से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। पहला ट्रीटमेंट है येलो कलर को कंट्रोल करने का। तो येलो कलर कंट्रोल होता है स्पेस एलिमेंट से, उसके आगे वाले एलिमेंट से कंट्रोल हो जाता है। और येलो कलर डिस्ट्रॉय होता है हरे कलर से, ग्रीन कलर से। तो आप देखेंगे जितने ये नीले देवता हैं उनके Door Balancer में या तो हरा कलर दिया हुआ है या तो सफेद कलर दिया है। यही फॉर्मूला इन लोगों ने पूरे जगहों में इस्तेमाल किया है। मैं वैसे पढ़ देता हूं, आप देखिए W1, W2, W4, इन तीनों के अंदर नीला कलर है, देवता के कलर की बात कर रहा हूं मैं, और वो भी वैसा कलर जो किसी काम का नहीं है, बार बार डाउनलोड करा रहा हूं, पर उसका भी Door Balancer स्पेस एलिमेंट का इन्होंने बनाया है। अब अगर इधर देखते हैं, जैसे सिखी की बात करते हैं, सूर्य की बात करते हैं, ये भी देवता नीले कलर के हैं, इनके अंदर इन्होंने ग्रीन कलर का उपयोग किया है बैलेंस के लिए। पर यह विधि पूरी फॉल्स विधि है, इससे रिजल्ट नहीं आता। और अपने तक रखिए इन बातों को। मैं सिर्फ इसलिए समझाने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि आप रिजल्ट क्रिएट करने जा रहे हो, और वो रिजल्ट जो आपको ऊंचाइयों तक लेके चले जाएगा। ये वो रिजल्ट नहीं है कि एक कोर्स के बाद दूसरा कोर्स और दूसरे के बाद तीसरा कोर्स कराने की भावनाओं से लो-, जो लोग पढ़ा रहे हैं।
इस सारी चीजों को, इस बात को समझिएगा कि मैं अगर प्योरेस्ट फॉर्म दूंगा तो मेरे से सेकंड कोर्स केवल तब करने आएंगे जब मैं और उसके आगे की रिसर्च शेयर करूंगा, और जब मेरे ही बताने में गलती होगी या गलत मैं इंफॉर्मेशन दूंगा तो लोगों को रिजल्ट नहीं आएगा, तो हर कोर्स में फिर बैठने आ जाएंगे। इतना ही है ये पूरा का पूरा सिस्टम, और इसी तरीके से लोगों के दिमाग को मैनिपुलेट किया जा रहा है। जिस व्यक्ति ने इसकी रचना करी वो इस बात को अच्छे से जानता था। अगर उपचार इस चक्र के कलर के हिसाब से किया जाएगा तो रिजल्ट कभी नहीं आएगा, कभी नहीं आता, आता ही नहीं। तो फिर से हम आ जाते हैं, मैंने एक आपको नीले कलर का door balancer बताया। अब थोड़े देर के लिए येलो कलर को भी समझ लेते हैं। भल्लाट, येलो कलर, ये फॉल्स कलर है, दिमाग नहीं लगाना इस पे। येलो कलर, अगर इसको थोड़ी देर के लिए हम इसका डिस्ट्रक्टिव पार्ट समझते हैं कि इसका डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट क्या होगा, तो येलो कलर का ग्रीन कलर डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट है। ग्रीन कलर का उपचार हम कैसे करेंगे? या तो स्पेस एलिमेंट से पेड़ पौधों को काट दिया जाएगा, कुल्हाड़ी लेके पेड़ पौधों को काट दिया जाएगा, या फिर लाल कलर से उसको अग्नि में हम परिवर्तन कर देंगे, हम अग्नि लगा के कंट्रोल कर लेंगे। जो कंट्रोलिंग कलर है, कंट्रोलिंग या डिस्ट्रक्टिव कलर्स का जो उपचार है वो मानिए व्हाइट कलर स्पेस एलिमेंट, मैंने क्या कहा, हरे कलर को अगर डिस्ट्रॉय करना है तो स्पेस एलिमेंट काम आएगा, तो स्पेस एलिमेंट, और अगर उसे कंट्रोल करना है तो लाल कलर काम आएगा। तो येलो कलर के उपचार में व्हाइट कलर या रेड कलर का उपयोग होगा।